नमस्कार, मैं हूं विदिशा शांडिल्या और आप सब देख रहे हैं Samachar Express. रेलों का संचालन अभी पूर्ण रूप से पटरी पर भी नहीं लौटा है, लेकिन कृषि कानूनों के विरोध में भाकियू ने रेल रोकने की तैयारी कर ली है। आज यानी 18 फरवरी को दोपहर 12 से 4 बजे तक किसानों ने रेल रोको का ऐलान कर रखा है। यह ऐलान किसानों ने कृषि कानून के विरोध में किया है, जिसके चलते आज चार घंटे तक किसानों द्वारा रेलवे ट्रैक जाम किया जाएगा। बता दें कि भाकियू पदाधिकारियों ने स्थानीय रेलवे स्टेशन अधीक्षक सहित रेलवे पुलिस अधिकारियों को बुधवार को रेल रोको आंदोलन की चेतावनी दी है। रेल रोको आंदोलन को लेकर रेलवे प्रशासन सहित आरपीएफ और जीआरपी ने भी पूर्ण तैयारी कर ली है, जिसके चलते गुरुवार को यानी आज रेलवे स्टेशन छावनी में तब्दील हो चुके हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि रेल रोकने वाले लोगों की वीडियोग्राफी की जाएगी। इसके बाद नियमों का उल्लंघन करने वालों पर रेलवे एक्ट के तहत कार्रवाई भी होगी। वही चप्पे चप्पे पर पुलिस और फोर्स की पैनी नजर है। जवान हर आने जाने वालों पर नजर बनाए हुए हैं। यहाँ ये भी बता दें कि कृषि कानूनों के विरोध में भारतीय किसान यूनियन का गाजीपुर बॉर्डर पर चल रहे धरने के बाद अब भाकियू नेताओं ने रेल रोकने की तैयारी की है। मुजफ्फरनगर रेलवे स्टेशन पर भी आज भाकियू कार्यकर्ता पहुंचेंगे। भाकियू के जिला अध्यक्ष धीरज लाटिया ने स्थानीय स्टेशन अधीक्षक विपिन त्यागी और आरपीएफ इंचार्ज मुकेश कुमार शर्मा को बुधवार को होने वाले आंदोलन की चेतावनी दी थी। लाटिया ने दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे तक आंदोलन करने की जानकारी दी है। इसको लेकर रेलवे पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। रेलवे स्टेशन पर चल रहे निर्माण कार्य के बीच रेलवे पुलिस और रेलवे प्रशासन की चुनौतियां बढ़ गई हैं। हालांकि सभी ट्रेनों का संचालन अभी न होने के चलते विभागीय अधिकारी अधिक परेशानी न होने की बात कह रहे हैं, लेकिन रेलवे पुलिस रेलवे नियमों का उल्लंघन होने पर सतर्कता बरत रही है, जिसके चलते भाकियू की टीम में शामिल सभी पदाधिकारियों और अन्य लोगों की वीडियोग्राफी के साथ जानकारी रखी जाएगी। रेल रोको आंदोलन के चलते आरपीएफ और जीआरपी रेलवे संपत्ति और यात्रियों की सुरक्षा के दृष्टिगत पूरी तरह से सतर्क हो गई है। बताया जा रहा है कि आरपीएफ मुख्यालय से अतिरिक्त बल मुजफ्फरनगर भेजा जाएगा। इसके अलावा जीआरपी पुलिस भी स्टेशन पर तैनात दिख रही है। इतना ही नहीं, स्थानीय पुलिस अधिकारी भी स्टेशन परिसर व शहर में जगह जगह तैनात हो चुके हैं। पुलिस सूत्रों ने बताया कि रेल रोकने वाले लोगों की वीडियोग्राफी की जाएगी। इसके बाद नियमों का उल्लंघन करने वालों पर रेलवे एक्ट के तहत कार्रवाई भी होगी। बताते चले कि किसानों ने दोपहर 12 बजे से 4 बजे तक रेल रोको आंदोलन की चेतावनी दी है। इस दौरान मुजफ्फरनगर रेलवे स्टेशन पर Bandra Haridwar express, intercity express और पुरी हरिद्वार एक्सप्रेस ट्रेनों के प्रभावित होने का खतरा मंडरा रहा है। आंदोलन से रेल और उसमें बैठे यात्रियों को सुरक्षित रखा जाएगा। इसके लिए रेलवे अधिकारी ट्रेनों की लोकेशन लेकर ट्रेनों को आंदोलनकारियों से दूर रखने के प्रयास कर रहे हैं।
भाकियू जिला अध्यक्ष ने रेलवे स्टेशन पर रेल रोको आंदोलन की जानकारी दी है, जिसके चलते अतिरिक्त फोर्स मुजफ्फरनगर भेजा गया है। आंदोलन के दौरान निगरानी रखी गई है। यदि कुछ नुकसान होता है तो उच्च अधिकारियों के निर्देश पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आज दोपहर 12 से लेकर 4 बजे तक राष्ट्रव्यापी रेल रोको आंदोलन का ऐलान है। किसान संगठनों के मुताबिक गुरुवार को देश भर में हजारों किसान रेल की पटरियों पर बैठेंगे। हालांकि किसान संगठनों में इसको लेकर मतभेद सामने आए हैं और सांकेतिक रूप से ट्रेन रोकने की बात कही जा रही है। इसके बावजूद पुलिस प्रशासन व रेलवे ने व्यापक तैयारियां की हैं। सिंघू, टीकरी और अन्य उन जगहों पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है जहां प्रदर्शनकारी बैठे हुए हैं। इधर भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा कि स्थानीय लोग ही अपने अपने क्षेत्रों में ट्रेन रोकेंगे। सांकेतिक रूप से ही ट्रेनें रोकी जाएंगी। इस दौरान इंजन पर फूलमाला चढ़ाने के साथ चालक को फूल दिया जाएगा और यात्रियों को जलपान कराया जाएगा। यात्रियों को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। यूपी गेट स्थित धरना स्थल से कोई भी व्यक्ति इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होगा। वहीं एनएचएआई के नोटिस के संबंध में कहा कि उन्होंने हाईवे की केवल दो लेन घेरी हैं, बाकी खुली हैं। यदि एनएचएआई ने ज्यादा हरकत की तो वह देश के सभी टोल फ्री करा देंगे। टिकैत ने यह भी कहा कि विधानसभा चुनाव से पहले ये बंगाल जाएंगे और वहां के किसानों की समस्या सुनकर केंद्र व राज्य सरकार से जवाब मांगेंगे। वहीं किसान मजदूर संघर्ष कमेटी ने पंजाब में 32 जगह ट्रेन रोकने का ऐलान किया है। सिंघू बॉर्डर पर कमेटी के अध्यक्ष सतनाम सिंह पन्नू ने मंच से संबोधित करते हुए प्रदर्शनकारियों को कहा कि जत्थेबंदियां पंजाब में 32 जगह रेल रोकेंगी। उन्होंने की कहा कि गांव में भी फोन कर दो कि लोग पत्नी बच्चों को साथ लेकर ज्यादा से ज्यादा संख्या में रेल रोकने पहुंचे। जो भी स्टेशन उनके पास पड़ता है वह वहां जरूर जाएं। पन्नू ने कहा कि आने वाले दिनों में आंदोलन तेज किया जाएगा। 25 फरवरी को तरन तारण में रैली होगी। इसके बाद कपूरथला, जलंधर, माघा आदि स्थानों पर रैली की जाएगी। रेलवे स्टेशनों और रेल पटरियों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। रेलवे सुरक्षा विशेष बल के लगभग बीस हजार अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है। जरूरत पड़ने पर प्रभावित इलाकों में रेल संचालन बंद कर दिया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक कोशिश रहेगी कि बड़े स्टेशन पर ट्रेन को रोका जाए, जिससे यात्रियों को भोजन व अन्य जरूरी सामान आसानी से उपलब्ध हो सके। रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक अरुण कुमार ने बताया कि पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश व बंगाल सहित कुछ अन्य इलाकों में आरपीएसएफ के अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है। खुफिया रिपोर्ट ली जा रही है और उसी के अनुसार कदम उठाए जा रहे हैं। आरपीएफ संबंधित राज्यों की पुलिस के साथ मिलकर काम कर रही है। वहीं रेलवे अधिकारियों का कहना है कि फिलहाल कोई ट्रेन पूरी तरह से निरस्त नहीं की गई है। जरूरत के अनुसार ट्रेनों को किसी स्टेशन पर रोकने का फैसला किया जाएगा। उत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी दीपक कुमार का कहना है कि वरिष्ठ अधिकारी स्थिति पर लगातार नजर रख रहे हैं। सुरक्षा के जरूरी इंतजाम किए जा रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।